पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमेन। आप सबों को जय यीशु। यदि आप लोगों ने धर्म शिक्षा क्लास को स्टार्टिंग से अगर देख करके नहीं आ रहा है, कलीसिया क्या है ऐसे ऐसे बोल करके मैं सिखाते आए, बीच में हम लोग मई महीने में थोड़ा रुकाया था, अप्रैल महीने में शुरू हुआ था। आज धर्म शिक्षा जो क्लास है उसका टाइटल में थर्टी सिक्स्थ क्लास में ले रहा हूँ। तो इससे पहले वाला क्लास, विशेषकर जो शुरू का जो क्लास है, कलीसिया क्या है, अनेकों आजकल कलीसिया दिख रहा है, उनमें से सही कलीसिया कौन सा है, कौन सा गुट के साथ आप है, ये सब थोड़ा मनन चिंतन करने के लिए था। इसके बाद बाइबल के विषय में, बाइबल कैसे लिखा गया, बाइबल का ओरिजिन क्या है, ये सब क्लास मैंने लिया है। कैथोलिक बाइबल में 73 बुक्स और अन्य बाइबलों में 66 बुक्स क्यों है, ये भी मैंने बताया। लेकिन अनेकों लोग, कैथोलिक लोग बाइबल में ये जो पुस्तकें जोड़ दिया, जोड़ दिया, जोड़ दिया कर करके बताते हैं। तो उसका जो बाइबल का इतिहास में मैंने ये सब बता करके दिया। आ, हम लोगों ने इसको देखा था, आ, जब रोम का जो सिनड हुआ उस समय से कलीसिया में तिहत्तर, सेवेंटी थ्री बुक का बाइबल होता था। ये अनेकों महासभा में उसको पारित भी किया है। ट्रेंट महासभा हो, आ, कार्तेज में हो या रोम के महासभा में हो, हर जगह पर इसको पारित भी किया है। तो एक कैनन बनाया, कितना किताब, कौन सा कौन सा किताब होना चाहिए, इसका एक कैनन बनाया गया तीन सौ बयासी के रोम महासभा के अंदर। ये सब मैंने उन क्लासों में बता करके दिया। उससे पहले अनेकों किताबें होता था, सुसमाचार अनेकों होता था, उनसे केवल चार सुसमाचार लिया। अनेकों लोगों का लिखा हुआ लेख था, उसमें से कितना लेखों को उठाया, 27 जो बुक्स जो है नया विधान में होना है वो निर्णय किया। और अलेक्जेंड्रियन कैनन के अंदर पुराना विधान का जो बाइबल है, कौन सा कौन सा किताबें चाहिए, यह सब अलेक्जेंड्रियन कैनन के समय पर उससे पहले ही निर्णय किया था। हम लोगों ने यह भी मनन चिंतन किया, आ, ईसा मसीह और आ, जो आदिम कलीसिया है वो छियालीस पुराने विधान का जो किताब है सप्तजिंद बाइबल, उस बाइबल का ही इस्तेमाल करता था। आदिम कलीसिया और ईसा मसीह स्वयं सप्तजिंद बाइबल इस्तेमाल करता था, ओल्ड टेस्टामेंट। उसका अनेकों प्रूफ ये सब हमारे कलीसिया में है। तो छियालीस और सत्ताईस नए विधान का किताब मिलकर के 73 बुक का जो बाइबल कैथोलिक कलीसिया ने हम लोगों को दिया है। कब तक था 73? जब प्रोटेस्टेंट आंदोलन जब शुरू हुआ सोलहवीं सदी तक ये 73 बुक्स का ही बाइबल चलते थे। केवल 400 वर्ष हुआ है, उनमें से कुछ किताबों को अलग कर 66 बुक का किताब बनाने का, केवल 400 वर्ष। यदि बाइबल के इतिहास को और थोड़ा गहराई से पढ़ें, हमारा भारत देश में बाइबल कब आया? सबसे पहले बाइबल तमिल में प्रिंट किया 1714 में। नया विधान एक जर्मन मिशनरी बर्तोलोमियस के द्वारा वो तमिलनाडु में आए, तमिल सीखा, जर्मन आदमी है। इसके बाद वो नया विधान को ट्रांसलेट किया, लेकिन भारत देश में कोई प्रिंटिंग मशीन नहीं होता था, इसलिए वो जर्मनी से प्रिंटिंग मशीन लेके आए। 1714 में तमिल नया विधान का प्रिंट किया। इसके बाद वो पुराना विधान का ट्रांसलेशन शुरू तो किया था, लेकिन 1719 में उनका मृत्यु हुआ, इसलिए वो पूरा नहीं कर पाया। एक पूर्ण बाइबल तमिल में इसके बाद प्रिंट हुआ है 1840 में। तो फर्स्ट जो पूरा संपूर्ण जो बाइबल है 1840 में तमिल भाषा में भारत में पहला प्रिंट हुआ है। इसके बाद हिंदी वगैरह तो धीरे धीरे शुरू हो करके अनेकों वर्षों के बाद हिंदी बाइबल हुआ, अन्य भाषाओं का बाइबल हुआ, ये सब प्रिंट हुआ। कहा जाता है कोंकणी बाइबल जो है सोलह सौ सत्रह में ट्रांसलेट जरूर किया था, लेकिन उसका प्रिंट नहीं हो पाया। और मैंने पढ़ा, ये जब ट्रांसलेशन कर रहा था उस समय पर कोई कागज कुछ नहीं था लिखने के लिए भी। जब तमिल में जो ट्रांसलेशन हो रहा था उस समय पर जो पाम ट्री का आ, जो पत्ता है उसी में तमिलनाडु, तमिल भाषा में बाइबल को लिखता था। कितना कठिनाई से हो करके। आज हमारे पास बाइबल बहुत है, इसलिए लोग पुराना इस अवस्था को नहीं जान रहा है, स्मरण करना नहीं चाहते। हमें मालूम होना चाहिए हमारे भारत देश में इसका मतलब है जो बीसवीं उन्नीसवीं सदी मान लीजिए, उन्नीसवीं सदी तक हमारे हाथ में कोई बाइबल नहीं होता था। और कैथोलिक कलीसिया इस कारण जो ले पर्सन बाइबल पढ़ करके उसका आ, मतलब लोगों को सिखाना समझाना ये भी मना किया हुआ था। सेकंड वेटिकन काउंसिल के बाद ये आजादी दी है। इसके बाद लोकल भाषाओं में बाइबल को ट्रांसलेशन करना शुरू किया। हम जैसे मैं आज क्लास ले रहा हूं कलीसिया से जुड़ करके, ये अनुमति सेकंड वेटिकन काउंसिल के साथ मिला है, इसलिए मना किया गया। ये देखा गया है प्रोटेस्टेंटिज्म जब बढ़ करके लोग अपने तरीके से बाइबल का अर्थ लोगों को समझाना शुरू किया। एक लक्ष्य रखा कैसे कैथोलिक कलीसिया से लोगों को अलग करें, उस प्रकार का बाइबल ट्रांसलेशन करना, बाइबल का एक्सप्लेनेशन मतलब बता करके देना, ये सब शुरू किया था। हम लोग सेकंड थेसलोनी अध्याय दो में और सेकंड पीटर चैप्टर टू में गलातियों का पत्र दिया एक आदि में हम लोग पढ़ते हैं संत पौलुस और संत पेत्रुस इस प्रकार का अपना मनमर्जी का जो बातें समझाना ये सब मना किया। गलातियों के पत्र दिया एक आठ के अंदर तो आ, ऐसे लोगों को शापित व्यक्ति कर करके भी कहा है। थोड़ा सा पढ़ लेता हूं। गलातियों का पत्र उसके अध्याय एक वाक्य आठ, वहां पर लिखा है, मैं जो कह चुका हूं वही दोहरा रहा हूं, जो सुसमाचार आपको मिला है यदि कोई उससे भिन्न सुसमाचार सुनाए तो वह अभिशप्त हो। संत पौलुस ने जो सुसमाचार सुनाया है उसके अलावा किसी और रीति से किसी और मतलब को निकाल करके यदि कोई ऐसा सुसमाचार सुनाएगा, वचन को बांटेगा, वो शापित व्यक्ति है कर करके कहते हैं।
उसी प्रकार पेत्रुस का दूसरा पत्र अध्याय तीन सोलह में पेत्रुस भी कहते हैं, और अंतिम समय पर इस प्रकार के भ्रम में डालने वाले लोग आएगा, लोगों को सत्य से अलग करेगा। ये भी संत पेत्रुस सेकंड पीटर अध्याय दो वाक्य एक से हाँ यदि हम लोग पढ़ेंगे वहां पर हमें मिलता है। लेकिन कलीसिया में शिष्यों के द्वारा एक सुंदर परंपरा दिया है। अनेकों लोग परंपरा से नफरत करते हैं। हमें मालूम होना चाहिए, मैंने बाइबल के इतिहास के समय पर यह सब बता करके दिया है। ये जो बाइबल लिखा है वो परंपरा से लिखा है। ईसा मसीह ने कोई किताब लिख करके नहीं दिया। ईसा मसीह ने जो कुछ सिखाया उनके साथ चल करके सुनने वालों ने या उन लोगों ने जिसको सुनाया, उनके शिष्य लोग जो सुनने वाले लोग बाद में जाकर के बाइबल को लिखना शुरू किया। हमें मालूम है संत पौलुस नए विधान में जो लेटर्स लिखना सबसे पहले शुरू किया था, सबसे पहले संत पौलुस ने शुरू किया। कहा जाता है एडी पचास के करीब ये लिखना शुरू किया। इसके बाद आगे हमें मिलेगा एडी सौ तक इन किताबों को, इन लेटरों को, इस सुसमाचारों को लिखा है। एक एक कॉपी लिखा है। इसके बाद उसके अनेकों कॉपी बनने के लिए सब हाथों से होता है। उस समय पर कोई प्रिंटिंग मशीन नहीं होता है। उन बातों को अन्य कॉपी करने के लिए हमें मालूम है उस समय पर पपीरस के पत्ते में या चमड़े में यह सब लिखाया जाता था। तो वो कार्य इतना जल्दी नहीं होता है। आज आप थोड़ा इस बाइबल का ट्रांसलेशन या बाइबल को थोड़ा लिखने के लिए प्रयत्न कीजिए, कितना महीना कितना साल लगेगा, आप स्वयं उसका अनुभव करेंगे। और उस समय पर लिखने का सामग्री ही नहीं है, उस समय पर उन लोगों का दिक्कत को हम समझ सकते हैं। इसलिए बाइबल को फिर प्रिंट करते करते टाइम लगा है। हम लोग पढ़ते हैं बाइबल को, मुझे बाइबल का इतिहास जब मैंने बता करके दिया था, वहां पर बाइबल का प्रिंट सबसे पहले जो जर्मन जो जॉन गुटनबर्ग है 1450 पर, 1450 पर वो प्रिंट करना शुरू किया। धीरे धीरे होता है। कहा जाता है पांच साल लगा है उस लैटिन वुल्गाता बाइबल को वो प्रिंट कर करके जो कॉपियां देना जब शुरू किया। 55 आकर के 1455 आकर के ये वुल्गाता बाइबल का कॉपियां उपलब्ध करना शुरू हुआ। तब तक कोई प्रिंटिंग मशीन नहीं था। जॉन गुटनबर्ग ने बाइबल को प्रिंट करने के लिए प्रिंटिंग मशीन का खोज किया। जैसे मैंने बोला, भारत देश में सबसे पहले प्रिंटिंग मशीन जर्मनी से जब लाया, वो बाइबल, तमिल बाइबल को प्रिंट करने के लिए था। उससे पहले कोई प्रिंटिंग मशीन यहां पर नहीं होता था। तो बाइबल था ही नहीं, लेकिन बाइबल से जो पढ़े हुए जो लोग हैं, ज्ञानी लोग हैं, ईसा मसीह के चेले लोग हैं, वे लोग मौखिक रूप से लोगों को सिखाता था, मौखिक रूप से। इसलिए थेसलोनियों का दूसरा पत्र अध्याय दो वाक्य पंद्रह को तो पढ़ते हैं। हाँ, थेसलोनियों का दूसरा पत्र, second Thessalonians chapter two verse fifteen. इसलिए भाइयों, आप ढारस रखें और उस शिक्षा में दृढ़ बने रहें जो आपको हमसे मौखिक रूप से या पत्र द्वारा मिली है। इसका मतलब सब बात संत पौलुस ने लिख करके नहीं भेजा है, अपने शिष्यों के द्वारा मौखिक रूप से भी अनेकों बातें सिखाया है। अध्याय तीन, सेकंड थेसलोनियन चैप्टर थ्री, वाक्य छह और सात को भी पढ़ते हैं। भाइयों, हम आपको प्रभु ईसा मसीह के नाम पर आदेश देते हैं कि आप उन भाइयों से अलग रहे जो काम नहीं करते और उस परंपरा के अनुसार नहीं चलते। कौन सा परंपरा? जो आप लोगों को मुझसे प्राप्त हुई है। संत पौलुस यहां पर साफ साफ कहते हैं, हम लोगों से आप लोगों को कुछ मौखिक रूप से कुछ परंपरा जो कलीसिया में जो होता है, कैसा होना है, बपतिस्मा कैसा देना है, क्या देना है, मिस्सा बलिदान कैसे है, प्रार्थना कैसे करना है, कैसे जीवन जीवन जीना है, कैसे एक दूसरे के साथ भाईचारे में रहना है, जरूरतमंदों की मदद करना है, ये सब बातें बाइबल के अंदर सब नहीं लिखा है। मौखिक रूप से परंपरा में आपको मिलते जा रहा है। इसलिए कैथोलिक कलीसिया, मैंने एक क्लास पूर्ण रूप से इसी के ऊपर भी लिया था, कैथोलिक कलीसिया कैसे शिक्षा देते, कैसे सिखाते हैं। उस समय पर मैंने कहा था कलीसिया के पास तीन चीजें हैं। सबसे पहले जो परंपरा है, जिसे हम पवित्र परंपरा कहते हैं, पवित्र परंपरा कलीसिया को मिला है। ईसा मसीह से डायरेक्ट सुन करके जो चेले लोग, जो पेत्रुस के अधीन में जो कलीसिया बनाया, उसको पेत्रुस से, ईसा मसीह से सुनने वाला और अन्य संतों से सुने हुए बात वो परंपरा में मिला हुआ है। इसे पवित्र परंपरा कहते हैं, ट्रेडिशन। इसके बाद उस परंपरा में रहकर कलीसिया ने बाइबल की रचना की। उस परंपरा में जो मिला हुआ बात, जो सुना हुआ बात, उसको लिखा, उसको परंपरा में लिखा हुआ, परंपरा से मिली हुई वो जो लिखित रूप है, ईसा मसीह का जो लिख, जो वचन, जो सुसमाचार, जो लिखित रूप में, उसे हम बाइबल कहते हैं। परंपरा में जो था उसको लिखा गया है। तो इसका मतलब पहले परंपरा था, मौखिक शिक्षा चलता था, उदाहरण देता था। इसलिए मैंने एक क्लास ले चुका है, मेरा अनुकरण करो बोल करके संत पौलुस कहते हैं। उनका अनुकरण करने का मतलब उस परंपरा में चलो, उस परंपरा से हमें सीखना है कर करके बोला। इसलिए हमारा फादर्स ऑफ चर्च, जो चर्च फादर्स जो होता है, उनका अनेकों ऐसा कृतियां हैं, लिखा हुआ है जो बाइबल में भी नहीं होगा, ऐसे बातों को लिखा हुआ है। उन चीजों को कलीसिया आदर सम्मान के साथ स्वीकार करते हैं। इसलिए फोर फादर्स, जो चर्च फादर्स है, उनकी किताबों को बहुमूल्य निधि के रूप में कलीसिया में रखा हुआ है। और कलीसिया में जो परंपरा आया है, उस परंपरागत रीति से कलीसिया सिखाते जा रहा है। मिस्सा बलिदान का क्लास में मैंने बोला था, आदिम कलीसिया में योहन के, सॉरी, लूकस के सुसमाचार अध्याय 24 में किस प्रकार का जो मिस्सा बलिदान का तरीका लिखा है, उसी तरीके में आज भी मिस्सा बलिदान चल रहा है, क्योंकि वहां पर लिखा हुआ है, परंपरा से लिखा है। लूकस ईसा मसीह का शिष्य नहीं था। लूकस ने कहां से सीखा? लूकस ने पौलुस से सीखा। पौलुस ने जो कुछ किया, जो कह रहा था, उसके अनुसार संत लूकस ने लूकस का सुसमाचार की रचना की। तो परंपरा है, परंपरा से बाइबल को लिखा। इसके बाद कलीसिया के पास तीसरा है ईसा मसीह से प्राप्त एक अथॉरिटी। स्वर्ग राज्य का कुंजी तुम्हें देता हूं बोल करके पेत्रुस को जो दिया हुआ अधिकार। मत्ती के सुसमाचार अध्याय अठारह अठारह के अंदर जो कुछ तुम यहां पर बांधोगे स्वर्ग में भी बांधेगा, जो खोलेगा स्वर्ग में भी खोलेगा। ये अधिकार कलीसिया को प्राप्त है। तो कलीसिया को नियम बनाने के लिए जो पुराने विधान में था उसको निकालने का वो अधिकार है। जैसे एक क्लास में मैंने कहा था, आ, जो मूर्ति के विषय में जो क्लास लिया था उस समय पर, जो देव मूर्ति ना बनाने का जो आज्ञा था उसको ट्रेंट महासभा ने उस नियम को रद्द कर दिया, क्योंकि ईसा मसीह आने के बाद ईश्वर का मूर्ति हम बना सकता है, क्योंकि ईसा मसीह ही ईश्वर है। तो कलीसिया के पास ये अधिकार है। तो तीन चीज हो गया, एक परंपरा, पवित्र परंपरा और पवित्र बाइबल, ये समान रूप से दोनों को मानते हैं। जितना बाइबल है उतना ही कलीसिया का परंपरा भी है, उतना ही कीमत है, उतना ही इज्जत देता है, उतना ही उतना उसका आदर कर रहा है। और कलीसिया को प्राप्त जो अधिकार है, तो ये परंपरागत रूप से पेत्रुस से लेकर के अभी संत पापा फ्रांसिस तक वो अधिकार मिलता गया है। वो है परंपरा। उनके अधीन में रह करके कैथोलिक कलीसिया उनकी शिक्षा पर चलते हैं, प्रभु की शिक्षा पर, जो बाइबल सिखाता है, जो परंपरागत रीति से जो कलीसिया को मिला है उसको सुनता है। तो बाइबल केवल बाइबल है ये बोलना गलत है। पवित्र बाइबल में कहीं भी नहीं लिखा है इस बाइबल के अलावा कुछ और नहीं होना चाहिए करके। केवल बाइबल है, पवित्र बाइबल में एक वचन भी नहीं है, बल्कि बाइबल में लिखा हुआ है सब कुछ इसमें नहीं है। यदि सब कुछ लिखना है, ईसा मसीह का जो कार्य है, केवल नया विधान का बोल रहा हूं, पुराना विधान को छोड़ दीजिए। नया विधान में ईसा मसीह ने तीन वर्षों में जो कार्य किया है, जो चमत्कार दिखाए हैं, चंगाइयां दिखाए, मृतकों को जिलाया है, उन बातों को, उन घटनाओं को, उन शिक्षाओं को लिखने के लिए इस संसार में कागज पूरा नहीं होगा।
किताबें भरते जाएंगे। इसलिए केवल उतना ही लिखा है, प्रभु ईसा मसीह मुक्तिदाता है, बस इसको स्थापित करना है, उतना ही लिखा है। इसका ये मतलब नहीं है कि जो बाइबल ये जो है उतना ही चाहिए। वो बोलने वाले लोग 73 बुक्स से 7 किताबों को अलग भी किया, इसके बाद भी बोल रहा है यही चाहिए। जैसे प्रज्ञा ग्रंथ का कई बातें हम लोगों ने मनन चिंतन किया बीती क्लासों में, कितना सुंदर किताब है। तोबित का ग्रंथ कितना सुंदर किताब है, मकाबियों का ग्रंथ कितना सुंदर किताब है। इन किताबों को निकाल करके बोलता है बाइबल ही सब कुछ है। अपने मर्जी में जो कैथोलिक कलीसिया की शिक्षा का खंडन करना है, जो परंपरा को खंडन करना है, उसमें जो तकलीफ होने वाला उन किताबों को हटा दिया। यदि ग्रीक भाषा में लिखा हुआ किताब को हटाया, ये बोलेंगे नया विधान ग्रीक भाषा में ही लिखा हुआ था। यहूदियों ने ग्रीक भाषा में लिखा हुआ सेप्टुजिंत बाइबल को स्वीकार नहीं किया, इसलिए वो जो 7 किताब उनके तनक में नहीं होता है। विभाजन अलेक्जेंड्रियन कैनन में जो विभाजन हुआ, जो ट्रांसलेशन हुआ, वो सब उन लोगों मान लिया, लेकिन जो किताबें जो जोड़ा गया उस अलेक्जेंड्रियन कैनन के अंदर, उसको स्वीकार नहीं किया। वे लोग नए विधान को भी स्वीकार नहीं करते हैं। लेकिन दुख की बात है, कुछ क्रिस्तीय ग्रुप इसी प्रकार सेप्टुजिंत बाइबल को नकारा और नया विधान को भी स्वीकार किया। ये बड़े दुख की बात होता है। तो कैथोलिक कलीसिया सिखाते हैं कि हमें सबसे पहले परंपरा मिली है, इसके बाद बाइबल मिली है और ईसा मसीह से अधिकार मिले हैं। हम उसके अनुसार परंपरा को भी मानेंगे, बाइबल को भी मानेंगे और कलीसिया का जो भी, अ, कैटेकिज्म है उसको भी हम स्वीकार करेंगे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।